नमस्ते विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे चौथी कविता मन, उसका स्वाध्याय। प्रश्न पहला, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। उचित जोड़ियाँ मिलाइए। अ नंबर पर है मछली, गीतों के स्वर, रेल की पटरियाँ, आकाश। आ नंबर पे है मौन, सूना, प्यासी, अमर, पीड़ा। तो देखिए जोड़ियाँ लगाते हैं। मछली का उत्तर आएगा प्यासी। मछली समुद्र में भी रह के प्यासी रहती है। गीतों के स्वर क्या होते हैं? अमर। रेल की पटरियाँ कैसी चलती है? मौन। आकाश कैसा बताया गया है? सूना। उसके पश्चात दूसरा प्रश्न, परिणाम लिखिए। सितारों का छिपना, सितारे छिपते हैं तो परिणाम क्या होता है? सूना आकाश, आकाश सूना लगता है। दूसरा, तुम्हारा गीतों को स्वर देना। गीतों को जब स्वर दिया जाता है तो कैसे होते हैं? अमर होते हैं। उत्तर आएगा गीतों का अमर होना। तीसरा प्रश्न है, सरल अर्थ लिखिए। मन की बरसी आंखें, तो उसका उत्तर कैसा है, प्रश्न कैसा है ये? मन की पीड़ा छाई बन बादल बरसी आंखें। इसका अर्थ है जब मन की पीड़ा बहुत गहरी हो जाती है तो वह बादल बनकर आंसुओं के रूप में बरसने लगती है। इसके बाद का प्रश्न देखते हैं विद्यार्थियों, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए, लिखिए। निम्नलिखित हाइकू द्वारा मिलने वाला संदेश। करते जाओ पाने की मत सोचो जीवन सारा। इस पंक्ति के द्वारा हमें क्या संदेश मिल रहा है? हमें पूरा जीवन काम करते रहना चाहिए, यह नहीं सोचना चाहिए कि हमें क्या प्राप्त होगा। दूसरा है भीतरी कुंठा नयनों के दौर से आई बाहर। इस पंक्ति से हमें मिलने वाला संदेश है जब नेत्रों से अश्रु बहते हैं तो यह मानना चाहिए कि मन की कुंठा नयन रूपी दौर से बाहर आ रही है। इसके बाद का प्रश्न है, कृति पूर्ण कीजिए। हाइकू में प्रयुक्त महीना और उसकी ऋतु। महीना, हाइकू में कौन सा महीना बताया गया है? फागुन का महीना। और वो कौन से ऋतु में आता है? वसंत ऋतु। इसके बाद है प्रश्न क्रमांक तीसरा, उत्तर लिखिए। मझधार में डोले नैया, छिपे हुए कौन है? सितारे। धुल गए क्या विषाद, अमर हुए क्या गीतों के स्वर। तत्पश्चात प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए।
पहली पंक्ति है, चलती साथ पटरियाँ रेल की फिर भी मौन। देखिए इसका अर्थ क्या हुआ है। रेल की पटरियाँ अनंत काल से साथ चल रही है, परंतु वे सदा मौन रहती है, एक दूसरे से कभी बातें नहीं करती। दूसरी पंक्ति दी गई है, कांटों के बीच खिलखिलाता फूल देता प्रेरणा। इसका अर्थ कवि कहते हैं, गुलाब का फूल कांटों के बीच में भी हंसता है, खिलखिलाता है। वह हमें हर पल प्रेरणा देता है कि परेशानियों से घबराए बिना अपना काम करते जाना चाहिए।